आज बना रहे हैं बैड और हमने बकसे त्यार कर लिए इसमें हमने 19 mm की प्लाई लगाई है और नीचे लगाई हमने 12 mm की प्लाई यह 12 mm का प्लाई हमको पड़ा 35 फोट और यह जो हमने 19 mm का लगाया है प्लाई यह हमको पड़ा 45 फोट दोस्तों जो बैड बजार में मिलते हैं वो पूरे बैड में ही 12 mm की प्लाई लगाते हैं इसलिए वो इनसे काफी सस्ते पड़ जाते हैं हमको जो हम खुद बनवाते हैं इसलिए पाफर लगाया हमने बैड करीचे यह हमने दोनों बैडों के लिए सर्माइक का पसंद कर लिया है एक का डार्क ब्राउन है और दूसरे का लाइट ब्राउन इस सर्माइक का हम आपको बाद में खोल के दिखाएंगे जब इसका काम आएगा पहले ही सारा काम हो हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हमें अ बा कर दिखित को फ़्या थे अब ने टीमीन पीओक अपजा लगाया है सीधा ये एक्सा पफर हमने काट दिया जो बीच में से उचारा जाता है ये जो बीच में बफर लगता है उसके अंदर से जो पेच बाहरा जाता है उसको ग्राइंड कर देते हैं ताकि बैट में जो भी समान रखा जा है वो खराब नाव इससे यह देखिए यहां से निकलता है हुआ है हमने हैंडल हैवी वाले यूज़ की है स्टील के है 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 हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है दोनों बैट के लिए हमने बुड़न फिनिश में नाइका लिया है वन एम का माइका ही है यह अपने डार्क ब्राउन में लिया है और वो लाइट ब्राउन में है दूसरे बैट के लिए अधितths स्थ्ट कोणे है अँ़ स्थ्ट के लिएके लिए crater अपर के लिए हैं नहीं आर्क बार्क अ़ागध सख़ेख में आर्क अई topics है झाल झाल कि मैं कि लगाने के बाद हमने इस पे टेप लगा कर अभी इसकी मालिश हो रही है ताकि सारे बबल निकल जाए मिच में से और स्लमाइका उठेना कि मैं सोला ओओ लगा है एęd स्ञ जुब लगाका थे बाद करोंकि आएम हो लगार्ट कि जरकी में हो आए हैं ैंम खल सका हैॉ अब दोनों बेट पर हमने सनमाइक का लगा दिया है अब आप बताइए कमेंट में आपको कौन सा ज्यादा अच्छा लगा थे यह वाला यह यह वाला अब इस पर वजन रख रख रहा है यह सनमाइक का उठ रहा था इसलिए हमने इस पर वजन रख रख रहा है ताकि यह उठेना अब बेट की बैग हमने त्यार कर लिया है पिछे अच्छी तरह स्पोर्ट लगा कर अच्छी तरह का लगा कर दूसरी साइड लग रहा है एक बेट की त्यार होगी है दूसरे की अभी हम करेंगे क्टिंग होने के बाद ये ऐसा त्यार हो जाएगा ये दूसरे बेट का हमने त्यार कर लिया है पहले से इस बेट का अब इस पर लेदर लगने के लिए पलाई जाएगी ये पीस अब निकाल के ले जाएंगे इस पर लेदर लगवाएंगे और फिर उसके बाद देखना ही कैसा लगएगा अब इस पर भी ये ऐसा डिजाइन बनाएंगे कुछ और उस पर भी लेदर लगवाएंगे फिर उस पर भी देखना कैसा डिजाइन बनेगा उसके बाद बॉक्स की एज बेंगे हमने कोई पेंट या पॉलिश नहीं करवाया है हम ये टेप लगा रहे हैं सलमाई के के बिल्कुल साथ की टेप है ही बसे से कुलू लगा कर और इसको टेप को चिपका दढ़ना है और कुछ नहीं करना है इसको पॉलिश वार आम जितना काम बचा सकते हैं हमने बचाये आकि हमको ज़्यादा स्रदर्दी ना रिनी पड़े इस बैट की भी सेम टेप सर्माई के साथ की लगाई है अभी जब लग जाएगा तो हम आपको दिखाएंगे अगर सारा आप बनता हो दिखाएंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी इसलिए मैं अब दिखाता हूँ आपको इसका त्यार होने के बाद सारा कुश्च यह हमने कलम बनाई है इसकी टक्कर नहीं लगाई है कर दो जोने कुश्च प्लाइवर दीए एक बैट की बैग तियार होगी है अभी दूसरे वाला भी वाला लगाएंगे दूसरे पर यह रेड़ी है इसको बैट के साथ फिट करेंगे अभी दिखाते आपको ग्लू से हमने लगाया है उसके बाद हमने कील लगाई है साइडों में कील उसके अंदर अपने अप चली जाती है खराब नहीं होता है कील से अब यह देखेंगे अब अब जापना कांग अब दार्क ब्राउन हमने इस लाइट ब्राउन के साथ कॉंबिनेशन मैच किया और दूसरा वाला कंट्रास्ट अब अब उसमें दूसरे में दिखाएंगे यह देखिए अब क्मेंट बॉक्स में बताईए आपको यह कैसा पर अब जापना है कि अब अब है कि अब यह दमने डाल पुडन में यह का लेदर लगाईगे यह मैं ने बैख को इसके जाद फिट कर दिया एंदर से पेज लगा तर पिछछे से पेज सट किया है इसमें इसमें स्टोरेज बोक्स भी है इस पर अपने समान रख सकते हैं काफी समान आजाएगा दोनों साइड में रजायवेकर रखने के लिए कोई भी समान रखने के लिए आप इसमें रख सकते हैं दोनों बेट स्टोरेज बोक्स वाले हैं यह बेट पूरा रेडी है ब्राउन सनमाइका के साथ लाइट ब्राउन लेदर लगा है यह जो पीछ में आप जगह देख रहे हो यह गद्दा कवर कर लेगा इसलिए अपने के साथ से जो गद्दा नहीं कवर करेगा उस पर सनमाइका लगा है बाकी आप देखो और कमेंट में बताओ आपको यह कैसा लगा और हमारी वीडियो को लाइक करो सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को और बेल अकन को प्रेस ज़रूर करना और कमेंट में यह भी बताओ अगली वीडियो आप किस लिए किस टॉपिक पर चाते हो यह वाला बेट भी रेडि है इस पर हमने लाइट ब्राइन लाइट ब्राउन सलमाइका के साथ डार्क लेदर लगाया यह भी आप बताईए आपको कैसा लगा आपको कौन सा बेट ज्यादा अच्छा लगा यह भी बताईए दोनों बेट का हमारा खर्चा अलग-अलग मतलब एक बैड का कर्चा हमारा सोना या स्ताराइजार के बीच बीच में आया है सब कुछ मिला के जिसमें लादर भी याए और यह सवallka वगयरा सार कुछ strength जिसमें हमने पौने की पिलाई लगाई है पौने- इंची-क पढ़े हैं पर फिर भी बेड उनसे डबल ही चलेंगे डबल से भी थोड़ा ज्यादा ही चलेंगे इसलिए घर पे बेड बन माने में थोड़ा ज्यादा फैदे मंद रहता है बार उसे बेड लेने में ऐसा नहीं है कि बार बेड सारे खराबी मिलते हैं बट ज्यादा तर जो सस्ते होते हैं, वो इतने कामियाब नहीं होते हैं. झाल, टो झाल.